जन्ता दल्यू के प्रदेश अध्यक्ष श्री उमेश सिंग कुश्वाह जी और मंच संचालन कर रहे हैं श्री धर्मेंद्र कुमार चंद्रवंसी जी प्रदेश अध्यक्ष अति पिछड़ा प्रकोष्ट जदियुद और यहां पर उपस्तित हैं पुर्व राष्टिय अध्यक्ष जन्ता दल्यू लोग सभा में संसद्य दल के नेता और मानिय सांसा स्री राजिय रंजन सिंग उर्फललन सिंगी और यहां पर राज सभा संसद्य दल के नेता और पाठी के राष्टिय महासचीप मानिय सांसा और जन्नाय करपुरी ठाकुर जी के सुपुत्र स्री रामनाठ ठाकुर जी और यहां उपस्तित जन्ता दल्यू के राष्टिय उपाध्यक्ष सा सांसा स्री बसिस्ट नरायन सिंग जी जन्ता दल्यू के राष्टिय सलाकार सप्रवक्ता स्री केसी प्यागी दी स्री मंगनीलाल मंडल जी श्री बिजंद्र प्रशाद दियादव जी मानिय मंत्री उर्जा विभाग स्री बिजे कुमार चोध्री जी मानिय मंत्री वित्व विखाग श्री महेश्वर हजारी जी उपाध्यक्ष बिहार विधान सभा जनाप अली अश्रफ फात्मी साहब राश्चिय महासाचीप पुर्व केंद्रिये राज्य मंत्री श्री स्रवन कुमार मानिय मंत्री ग्रामिल विकास भाग, श्री असुक चोधरी जी मानिय मंत्री भवन निर्मान भाग, श्री मत्री लेशी सिंग, मानिय मंत्री खाद्यूं भुक्ता संदक्षन भाग, श्री मदन सहरी जी मानिय मंत्री समाज कल्यान भाग, श्री मत्री सीला मंदल जी मानिय मंद्री परिवहन विभाग जमाम जमाख खां साहप मानिय मंद्री अल्प संक्यक कल्यान विभाग स्री सुनील कुमार जी मानिय मंद्री मद्र निसे दुद्पाद उन्निवंदन विभाग जैन्त राज जी मान्य मंत्री लगुयम जलसन साधन विभाग रतनेश सदा जी मान्य मंत्री रुसुचित जाती जन जाती कल्यान विभाग स्री सुमित कुमार जी मान्य मंत्री विज्ञान विज्ञान विप्रावधी की विभाग श्री हरी नरायन सिंग जी सदस्य बिहार विधान सभाग श्री नरेंद्र नरायन यादव जी सदस्य बिहार विधान सभाग यहाँ पस्तित सभी सांसत गन, सभी विधायक गन, सभी विधान पार्शत जनता दल्यू के सभी रास्तिये पता दिकारी प्रदेश के सभी पता दिकारी गन, जनता दल्यू के सभी जिला ध्यक्ष गन, अब भिहार के कोने कोने से आये हुए चन प्रत्रिधी गन, कारेकर्ता गन, सम्मानित नेता गन, और यहाँ पर उपस्तित प्रिंटों में इलेक्रोनिक मीडिया के प्तरकार मित्रों, छायकार ब भाईयों, यह बड़ी खुसी की बात है, और अब मैं देख रहा हूं कि कितनी बड़ी संख्या में लोग उपस्तित हैं, यानि लाखों की संख्या में हैं, कम से कम, दो लाख लोग तो यहाँ पर उपस्तित हैं, और जो मैं आ रहा था, रास्ते भार दोनों तरफ, लोग ख पड़े हैं यहां पड़ तो हैं लेकिन राश्टे भर इतनी बड़ी संख्या में सब लोग यहां पर पस्तित हुए हैं हम सबेरे से ही देख रहे हैं कि जब साथे दस में राश्टिय कारेक्रम था जो जहां वो रहते थे वहां गये थे आफिर उनके गाओं में गए तो सब जगा ये चारोतब से और वही तब रामनाठ ठाकुर जी उनहीं के गाओं पर गए और उन भी साथी आते हैं हर साल जब भी कारेक्रम रहते हैं सब कारेक्रम में हम जाते रहते हैं तो सब लोग वहां बड़ा खुस रहते हैं और वहां पर उनके घर में जाकर के परिवार के सब लोगों से मिलते हैं और इतनी बड़ी संख्या में वहां भी लोग रहते हैं अब वहां देखिए अनेक धर्म के लोग पांच धर्म के लोग पूजा पाश करते हैं तो सब में हम सुनते हैं सबका साविल होते हैं और हर जगा आते हैं यहाँ पर लोग कारेकरन कर दिये थे का रहत है कि भाई हम तो पहले यह तीनों करने के बाद ही हम यहाँ आएंगे और हम देख रहेते कि इतनी बड़ी संख्या में लोग आये हैं तो सत्मुचा आज बहुत खुशी की बात है कि आज उनके सौवे दिवस के अफ़र पर आप सब लोग यहाँ पर पधार चुके और अब एक और खुशी की बात है कि जन्नायक करपुरी ठाकुर जी को भारत रत्म भी प्रदान किया गया अब आप जनियर उनको भारत रत्म प्रदान करने के लिए तो हम तो फुरू से कह रहे हैं आप अगर देखियेगा तो जब हम लोग की सरकार बनी है 2005 में तो 2006 के बाद 2007 से ले करके आई 2023 तक हर साल पहले कॉंग्रेस की सरकार या और की सरकार बाद में अभी जो सरकार है इन साथ लोगों को हम अनुरोद करते रहे लिखते रहे कि जन्नायक करपुरी ठाकुर जी का भारत रत्म प्रदान किया जाए अभी लोग नहीं करते थे लेकिन कल कर दिया है तो मुझे फुसी है मैं इसके लिए केंदर सरकार को और प्रदान मंत्री जी को भी मैं बढ़ाई देता हूँ कि उन्होंने स्विकार कर लिया अब पता चल गया है कि जन्नायक करपुरी ठाकुर जी का काम इतना तेजी से हुआ और हम लोग सुरू से ही उनके काम को आगे बढ़ाने के लिए जितना काम किये है तब सब को लगने लगा है कि अगर उनकी इज़त करेंगे सब प्रेस के मार्जन से हम भी उनको बढ़ाई देते हैं कि इतने दिनों से हम लोग मांग कर रहेते आप इस सब चीज मत कहिएगा कि हम लोग की मांग थी आप खुद्धे कहिएगा कि वही कर दिये हैं लेकिन तब भी आपको हम बढ़ाई देते लेकिन हम लोग तो सुरू से करते रहे और जन्नायकर पुरी ठाकुर्जी के सब काम को अजन्नायकर पुरी ठाकुर्जी अपने किसी परिवार को कुछ करते थे आज कर लोग परिवार का लोग कितना पढ़ता रहता हां नेता बनता जब उसने बड़े निता थे वो अपने किसी लड़के को करने ने तो चले गए तब ही हम इनको जो रामना ठाकुर जी को जब उस चले गए तो हमीर होगे रामना ठाकुर जी को आगे बढ़ाए यहां पर मंत्री रहे सब कुछ रहे आज कर राज सभा के सदस्य है और वहां पर पार्टी के तो गंदल सेकरेटरी में हैं पार्टी के निता भी हैं अहर तरह से उनका इल्ज़त हम लोग करते हैं तो हम लोग को करते हैं लेकिन आज कर तो बहुत लोग अपने परिवारे को बढ़ाते राता लेकिन आप समझ लिजे कि जन्नायक करपुरी ठाकुर्जी कभी भी अपने परिवार को नहीं बढ़ाये और एक ही बात जान लिजे कि जन्नायक करपुरी ठाकुर्जी से ही सिक करके हमने भी अपने किसी परिवार को आस तक नहीं बढ़ाया है या पक्ता गार लेकिए हम और लोगों को बढ़ना देते हैं तो इसलिए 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 को याद रखिए कौन क्या बोलता है बोलते रहे हमको उसे कोई लेना देना नहीं लेकिन भाई इतनी बड़ी संख्या में जो समीत जातियों के और खास करके पुछा आती पिछड़ा और उन्होंने कितना बड़ा काम किया आप बताइए जब उनको मौका मिला